जीव विज्ञान की आज की कक्षा का जो हमारा शीर्षक है वह है डीएनए की संरचना, means structure of DNA. DNA एक न्यूक्लिक अम्ल है। फ्रेडरिक मीसर नामक वैज्ञानिक ने पस कोशिकाओं के केंद्रक में न्यूक्लिक अम्ल की खोज की। न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, डीएनए व आरएनए। आज हम डीएनए पर चर्चा कर लेते हैं। डीएनए मीन्स डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। डीएनए को मॉलिक्यूल ऑफ हेरिडिटी या मॉलिक्यूल ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। अर्थात डीएनए आनुवांशिकी अणु भी है व जीवन का अणु भी है। यह एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों को ले जाने का कार्य करता है। तो आज की कक्षा में हम डीएनए की संरचना पर विस्तृत चर्चा पर चर्चा करेंगे। तो students, let's start our class. DNA का जो अणु होता है वो कई पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला जो होती हैं वे एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती हैं, अर्थात एक दूसरे के विपरीत दिशा में चलती हैं और आपस में लिपटी होती हैं। पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला जो होती है उसका निर्माण न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से होता है। तो सबसे पहले हम डीएनए की न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के बारे में पढ़ लेते हैं। इसको हम चार्ट विधि से पढ़ते हैं, इससे आपको आसानी से याद हो जाएगा। डीएनए की यदि हम एक न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के बारे में बात करें तो जो डीएनए का अणु होता है वह तीन भागों से मिलकर बना होता है। इसको हम इस प्रकार से यहां पर ड्रॉ कर लेते हैं। पहला भाग जो इसका होता है उसे हम कहते हैं नाइट्रोजीनस बेस। पहले भाग को हम कहते हैं नाइट्रोजीनस बेस, यानी कि इसका नाम है नाइट्रोजनी क्षार। दूसरे भाग को यदि हम लेके चलें तो इसे हम कहते हैं पेंटोज शुगर। जैसे कि हमको पहले भी पता है कि जो डीएनए का अणु है वो डीऑक्सीराइबोज शर्करा से बना है और डीऑक्सीराइबोज शर्करा जो होती है वह पेंटोज शुगर होती है। पेंटोज शुगर से हमारा तात्पर्य है कि ऐसी शुगर जिसमें कार्बन के पाँच अणु उपस्थित होते हैं, इसे मोनोसैकेराइड शर्करा भी कहा जाता है। और तीसरा जो भाग होता है उसे हम कहते हैं फॉस्फोरिक एसिड। तो इस प्रकार जो डीएनए का एक अणु होता है वो निम्नलिखित तीन भागों से मिलकर बना होता है। इसमें से जो नाइट्रोजिनस बेस यानी कि नाइट्रोजनी क्षार हैं वे पुनः दो भागों में बढ़ जाते हैं। इन दो भागों को हम, पहले भाग को हम कहते हैं प्यूरिन और दूसरे भाग को हम कहते हैं पिरिमिडीन। तो नाइट्रोजनी जो क्षार होते हैं वे दो प्रकार के हो जाते हैं, प्यूरिन व पिरिमिडीन। इसमें से ये प्यूरिन और पिरिमिडीन फिर क्रमशः दो दो भागों में डिवाइड हो जाते हैं। इसमें से जो प्यूरिन होता है उसके जो दो भाग बनते हैं उसे एडिनिन और दूसरा ग्वानिन कहते हैं। इनको हम संकेतों में देखें तो एडिनिन को ए और ग्वानिन को जी के द्वारा दर्शाया जाता है। जो दूसरा बेस होता है यानी कि पिरिमिडीन, वह दो प्रकार का होता है, पहला थाइमीन और दूसरा साइटोसिन होता है। दूसरा जो होता है वह साइटोसिन होता है। अब इसमें थाइमीन को हम टी के द्वारा दिखाते हैं और साइटोसिन को हम सी के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। यहाँ ध्यान देने योग्य यह बात है कि जो नाइट्रोजन बेस अब यह चार प्रकार के हो गए हैं, इसमें से एक प्यूरीन एक पिरिमिडीन के साथ और दूसरा प्यूरीन दूसरे पिरिमिडीन के साथ जुड़ता है। तो इसमें आप अवश्य ध्यान दें कि जो एडेनिन वाला नाइट्रोजनी क्षार है वो हमेशा डीएनए अणु के निर्माण करते समय थाइमिन के साथ जुड़ेगा और ग्वानिन जो है हमेशा साइटोसिन के साथ जुड़ेगा। यह सबसे इंपॉर्टेंट बात है। मीन्स ए हमेशा टी के साथ और जी हमेशा सी के साथ जुड़ता है। इसके अतिरिक्त ध्यान देने योग्य यह बात है कि जो नाइट्रोजनी क्षार होते हैं ये आपस में हाइड्रोजन बंधों के द्वारा जुड़े होते हैं। तो एडेनिन जब थाइमिन के साथ जुड़ता है तो यह दो हाइड्रोजन बंधों के साथ जुड़ता है और जब ग्वानिन साइटोसिन के साथ जुड़ता है तो यह तीन हाइड्रोजन बंधों के साथ जुड़ता है।
यह तो थी डीएनए अणु की प्रारंभिक संरचना। अब हम इसके आगे इससे न्यूक्लियोटाइड बनाने का कार्य करते हैं। तो हमें यह ध्यान देना चाहिए कि ये जो डीएनए अणु के भाग हैं, सबसे पहले इनसे हम न्यूक्लियोसाइड का निर्माण करेंगे और वह न्यूक्लियोसाइड बाद में जाके न्यूक्लियोटाइड का निर्माण करेगा। तो यहाँ पर हम इस चार्ट में देखें तो जो नाइट्रोजन बेस हैं, टोटल जो चार प्रकार के हो गए हैं और एक पेंटोज शुगर है, तो इन दोनों को मिलाकर जो संरचना बनती है उसे न्यूक्लियोसाइड कहा जाता है। यानी कि हम यहाँ पर इसे देखें, नाइट्रोजिनस बेस जो कि ये है, प्लस ये जो पेंटोज शुगर है, इस पेंटोज शुगर को हम यदि यहाँ पर जोड़ दें तो इन दोनों से मिलकर जो बनता है उसे न्यूक्लियोसाइड कहा जाता है। तो हम इस समय डीएनए के अणु की संरचना को क्रमिक रूप से देख रहे हैं। तो nitrogenous base plus pentose sugar, इन दोनों के मिलने से सबसे पहले न्यूक्लियोसाइड का निर्माण होता है। तो हमने इसमें देखा था कि डीएनए की संरचना में नाइट्रोजन क्षार और पेंटोज शुगर मिलकर न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। चूंकि नाइट्रोजन क्षार चार प्रकार के होते हैं, एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन, साइटोसिन। तो और पेंटोज शर्करा कौन सी होती है? डीऑक्सीराइबोज शर्करा, क्योंकि डीएनए का नाम ही डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है। तो जो पहला नाइट्रोजन क्षार है एडेनिन, जब डीऑक्सीराइबोज शर्करा से मिलता है तो बनता है डीऑक्सी एडेनोसिन। इसी प्रकार डीऑक्सी ग्वानोसिन, डीऑक्सीथाइमिडीन, डीऑक्सीसाइटिडीन। तो ये हमको चार नाइट्रोजन बेस से चार प्रकार के न्यूक्लियोसाइड यानी कि deoxy adenosine, deoxy guanosine, deoxythymidine और डीऑक्सीसाइटिडीन प्राप्त हो जाते हैं। ये जो बॉन्ड बनता है इनके बीच में, अर्थात नाइट्रोजन क्षार और शुगर के बीच जो बॉन्ड हमारे को मिलता है उसे कहते हैं बीटा ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। तो इनके बीच में बीटा ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बनता है, जिससे हमको चार प्रकार के न्यूक्लियोसाइड प्राप्त हो जाते हैं। अब जो ये न्यूक्लियोसाइड हैं, अर्थात ये चार प्रकार के न्यूक्लियोसाइड हमको मिल गए हैं, अब ये न्यूक्लियोसाइड अब किससे मिलेंगे? डीएनए के तीसरे भाग से। और डीएनए का तीसरा भाग कौन सा बचा? Phosphoric acid. तो अब क्या होगा कि ये चारों न्यूक्लियोसाइड क्रमशः डीएनए के थर्ड पार्ट फॉस्फोरिक एसिड के साथ मिलकर अब ये निर्माण करेंगे न्यूक्लियोटाइड का।
अब हमने देखा जो हमारे पास चार न्यूक्लियोसाइड हैं, deoxy adenosine, deoxy guanosine, deoxythymidine, deoxycytidine, ये क्रमशः फॉस्फोरिक अम्ल के साथ मिलकर deoxy adenylic acid, deoxy guanylylic acid, deoxythymidylic acid, deoxycytidylic acid बनाते हैं। ये चारों के चारों हमारे पास अब क्या मिल गए, न्यूक्लियोटाइड्स हमको प्राप्त हो गए हैं। इस प्रकार हमको ये चार न्यूक्लियोटाइड प्राप्त हो जाते हैं। ये चार न्यूक्लियोटाइड अर्थात जब न्यूक्लियोसाइड फॉस्फोरिक अम्ल के साथ मिलता है तो इस समय यह डाइएस्टर बॉन्ड के द्वारा आपस में जुड़ जाते हैं। वहां ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बने थे न्यूक्लियोसाइड में, यहाँ डाइएस्टर बॉन्ड बनते हैं। इस प्रकार जो हमको यह चार न्यूक्लियोटाइड प्राप्त होते हैं, ये चारों न्यूक्लियोटाइड आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाते हैं। और वे पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला जब आपस में मिल जाती हैं तो उससे डीएनए के अणु का निर्माण होता है। डीएनए के अणु के संदर्भ में इरविन चारगाफ एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने चारगाफ रूल दिया, जिसे हम बेस युगल नियम या बेस पेयरिंग रूल भी कहते हैं। उनके अनुसार उन्होंने जब डीएनए का जल अपघटन किया तो उनने क्या देखा कि जितना एडेनिन होता है डीएनए के अंदर उतना ही थाइमीन होता है, और जितना ग्वानिन होता है उतना ही साइटोसिन हमको प्राप्त होता है। अर्थात किसी डीएनए के अणु में एडेनिन और थाइमीन जो कि आपस में द्विबंध द्वारा जुड़े होते हैं, वह ग्वानिन व साइटोसिन जो कि आपस में त्रिबंध के द्वारा जुड़े होते हैं, उनकी कुल मात्रा हमेशा बराबर रहती है। इसे इरविन चारगाफ या बेस युगल बेस युगल नियम, जिसे बेस पेयरिंग रूल भी कहा जाता है। अब हम डीएनए का दोहरा हेलिक्स मॉडल को देखते हैं। अब हम डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल पर चर्चा कर लेते हैं। वाटसन तथा क्रिक साइंटिस्ट थे, उन्होंने अपने साथी विल्किंस के साथ मिलकर डीएनए का दोहरा हेलिक्स मॉडल पर आप बनाया, जिसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी दिया गया। इस मॉडल में यदि हम देखते हैं कि यदि हम इस जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से डीएनए का अणु बना है, यदि इसकी तुलना हम एक सीढ़ी से कर लें तो जो सीढ़ी के जो दो पाए होते हैं वो बने होते हैं शुगर और फॉस्फोरिक अम्ल के, और जो सीढ़ी के जो बीच में पायदान होता है, वह बना होता है नाइट्रोजनी क्षारक से। तो इस प्रकार उन्होंने बताया कि जो डीएनए का अणु के निर्माण में जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती हैं, वो एक आभासी अक्ष के, यदि हम इसको अक्ष मान लें, उसके दाहिनी ओर को लिपटते हुए बनती हैं। और ये जो स्ट्रैंड होते हैं, इसमें से जो स्ट्रैंड का निर्माण होता है वह शुगर और फॉस्फोरिक अम्ल के साथ होता है और बीच में इनको नाइट्रोजन क्षार आपस में जोड़े रहते हैं। जैसे कि हम इसमें देख रहे हैं, यह पांच कार्बन परमाणु वाली श्रृंखला है, इसे शुगर या शर्करा कहते हैं। इससे फॉस्फोरिक अम्ल जुड़ा हुआ है और हम देख रहे हैं कि शुगर के साथ नाइट्रोजन क्षार जुड़े हुए हैं। यदि एक श्रृंखला में नाइट्रोजन क्षार एडेनिन होगा तो दूसरी श्रृंखला में ऑटोमेटिक क्षार थायमीन आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ ग्वानिन होगा तो यहाँ साइटोसिन आ जाएगा। ये श्रृंखलाएं जो होती हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला जो होती हैं, एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती हैं। अर्थात यदि पहली श्रृंखला थ्री टू फाइव है तो दूसरी श्रृंखला जो होगी वह फाइव टू थ्री होगी। अर्थात जो पेंटोज शर्करा में कार्बन के पांच अणु हैं तो पहली श्रृंखला में जो फॉस्फोरिक अम्ल है वह शुरुआत कहां से होगी? वह पेंटोज शर्करा के तीसरे कार्बन से जुड़ा होगा और वहां से कहां तक चलेगा? पांचवें कार्बन तक। दूसरी श्रृंखला में जो फॉस्फोरिक अम्ल होगा वह पांचवें कार्बन से जुड़ा होगा और तीसरे कार्बन में। अर्थात दोनों श्रृंखलाएं एक दूसरे की एंटी पैरेलल होती हैं और एक आभासी अक्ष में दाईं ओर को लिपटकर डीएनए के अणु की संरचना का निर्माण करती हैं। अब यदि हम डीएनए की संरचना का द्विकुंडलित मॉडल बनाएं तो इसके लिए आपको आसानी होगी। आप इस प्रकार से दो पेन या कोई से दो हेडिंग ले लें, उनको इस प्रकार रखें और इसको इस प्रकार से आपने कुछ नहीं करना है और इसे घुमाते हुए जाना है इसी प्रकार से ये। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो डीएनए का अणु है इसकी डबल श्रृंखला हमको प्राप्त हो जाती है। इसमें हमने ध्यान देने योग्य यह बात हमने रखनी है कि एक मोड़ से दूसरे मोड़ के बीच में लगभग हमारे पास चौंतीस एंगस्ट्रॉम की जगह होती है। जैसे यदि हम इसका एक मोड़ ये ले लें, एक मोड़ इसका हम ये ले लें, तो डीएनए अणु में जो एक मोड़ की लंबाई होती है वो लगभग चौंतीस एंगस्ट्रॉम होती है। इसके अतिरिक्त यदि हम देखें एक मोड़ में जो बीच में नाइट्रोजन क्षार होते हैं, इनकी जो कुल संख्या होती है वह दस होती है।
तो 10 एक मोड़ में कुल 10 नाइट्रोजन क्षार पाए जाते हैं और चूँकि कुल मोड़ की लंबाई कितनी है 24 34 एंगस्ट्रॉम, तो दो क्षारकों के बीच में जो दूरी होती है वह 3.4 एंगस्ट्रॉम की होती है। और जिस काल्पनिक अक्ष के दोनों दाईं ओर को लिपटकर डीएनए अणु की संरचना का निर्माण होता है, उसका व्यास लगभग 20 एंगस्ट्रॉम होता है। इस प्रकार वाटसन तथा क्रिक ने डीएनए का जो दोहरा हेलिक्स मॉडल दिया, उसके अनुसार जो डीएनए का द्विखंडित मॉडल है उसका व्यास 20 एंगस्ट्रॉम होता है और प्रत्येक मोड़ की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है। <clears throat> एक मोड़ में 10 नाइट्रोजन क्षार उपस्थित होते हैं और प्रत्येक क्षार के बीच में 3.4 एंगस्ट्रॉम की दूरी उपस्थित होती है। इस प्रकार हमने आज की कक्षा में डीएनए अणु का दोहरा हेलिक्स मॉडल पढ़ा व डीएनए अणु की संरचना का अध्ययन किया। यह परीक्षा में कभी काफी बार पूछा जाता है, वह कंपटीशन में भी इसके बारे में कई क्वेश्चन पुटअप होते हैं। तो आपको हमारी आज की कक्षा कैसे लगी हमें जरूर बताइएगा। अगली कक्षा में अगले टॉपिक के साथ हम आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।